Trade with Pakistan stock market update. क्या आप भी pakistan stock market में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं? तो नीचे दिए गए हुए WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट करें, क्योंकि हम आपको देंगे बर वक्त बेहतरीन मशवरे। उसके साथ साथ अगर आपको हमारा कंसल्टेंसी सर्विसेज ग्रुप ज्वाइन करना है या फिर अकाउंट ओपन करवाना है तो आप हमारे नीचे दिए गए हुए WhatsApp नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आप 2022 में PSX PSX में कैसे पैसा कमाएं। तो ये जो वीडियो है वो खास करके रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर क्या होते हैं, ये ज़्यादातर अपनी जो भी सर्विसेज होती हैं ये ब्रोकर से लेते हैं। ये बाइंग और सेलिंग जब भी करते हैं तो ये ब्रोकर के साथ कंसल्ट करते हैं और इनको जो क्या होते हैं मार्केट की इनको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। तो अभी जो हर इन्वेस्टर है उसके लिए मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ें ऐसी बताऊँगी जिन पे आपकी वर्किंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस पे अगर आपकी इस पे ग्रिप आ गई तो आगे चल के आप यहाँ मार्केट से बहुत अच्छा कमा सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको कुछ कमोडिटी की प्राइसेस का बताऊंगी कि अगर इनमें चीज़ें चेंजिंग आती है तो आगे मार्केट की क्या कंडीशन होगी, क्योंकि ज़्यादातर जैसे आप देख रहे हैं कि अभी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का बिल पास हुआ है 600 बिलियन का, और उसके अलावा आईएमएफ की अगर मीटिंग होगी तो क्या मार्केट में चेंजिंग्स आएगी, तो सारी जो जो भी इसकी इंफॉर्मेशन होती है तो ये ज़्यादातर इसकी अंडरस्टैंडिंग ब्रोकर के पास होती है और रिटेल इन्वेस्टर के पास इतनी इंफॉर्मेशन नहीं होती है। ये ग्रुप्स बने हुए होते हैं, वहाँ पे इनको इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक भी कर दें। तो जो भी इन्वेस्टर होते हैं ना, रिटेल इन्वेस्टर, चाहे बड़ा इन्वेस्टर हो या छोटा इन्वेस्टर हो, सबकी माइंड में यही है कि 2022 में मुझे मार्केट से बहुत ज़्यादा कमाना है। अब सिर्फ इसको सोचना काफ़ी नहीं होता है, इस पे वर्किंग करना भी बहुत ज़रूरी होता है। स्पेशली देखें आप जैसे कि 2021 बहुत ही रफ ईयर रहा है मार्केट का, क्योंकि बहुत सारी अच्छी जो कंपनीज हैं उन्होंने डिविडेंड तो दिया है, लेकिन फिर भी ओवरऑल अगर देखा जाए तो मार्केट में सबकी यही बात थी कि यहाँ पे किसी ने कुछ नहीं कमाया है, मोस्टली लोगों का लॉस हुआ है, किसी स्टॉक ने सही परफॉर्म नहीं किया है। तो इस वीडियो में मैं आपको सब बताऊँगी कि किन चीज़ों पे जो एक रिटेल इन्वेस्टर हो उनकी ग्रिप हो, उनकी अंडरस्टैंडिंग हो, तो वो मार्केट को सही से समझेंगे, कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। उसके बाद अगर यहाँ से बाइंग करेंगे तो यहाँ पे इनका प्रॉफिट भी होगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो वीडियो है ये एक आर्टिकल पे बेस्ड है। इसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन दी गई मुझे इतनी इंटरेस्टिंग लगी कि मैंने सोचा आप सब लोगों के साथ भी शेयर करूं। तो सबसे पहले जो भी जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं, ये बड़ा इन्वेस्टर हो या छोटा इन्वेस्टर हो या न्यू इन्वेस्टर हो, तो उनको दो चीज़ों पे ग्रिप करनी बहुत अच्छी ज़रूरत है। इनको एक होमवर्क करना ज़रूरी है कि सबसे पहले कि आपके माइंड में 2022 में आपने बहुत सारे लोगों से इंफॉर्मेशन ली होगी, व्हाट्सएप ग्रुप पे, इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, यूट्यूब पे आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली होगी और आपके माइंड में ना एक चेन ऑफ थॉट्स बन गया होगा। तो सबसे पहले तो आप ये सोचें कि अगर जो आप सोच रहे हैं अगर ये चीज़ हो जाती है तो आपको क्या करना चाहिए। So what will you do अगर ये चीज़ हो जाती है। फॉर एग्जांपल अगर डॉलर का रेट कम हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि डॉलर का रेट हो गया, ऑयल प्राइस हो गई, Coal Price हो गई, एलएनजी हो गई, या इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, इन्फ्लेशन कम हो गया, तो इन चीज़ों के बारे में आपको अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है और आपको एक कॉन्फिडेंट भी होना चाहिए। जब हम चीज़ों को समझते हो तो अब हम तो फिर आप उन पर एक्ट भी करें। तो ये एक्ट आप तब कर पाएंगे जब आपके अंदर कॉन्फिडेंट होगा कि हाँ जी मैं बिल्कुल सही हूँ, मैं करेक्ट हूँ। अब आप बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो ब्रोकर से सर्विसेज लेते होंगे, तो आप उनसे सवाल करें कि ये चीज़ जो इन्फ्लेशन है अभी क्या है, इंटरेस्ट रेट का क्या रेट है, ये तो ईजिली आपको इंटरनेट से भी मिल जाएगा। मार्केट से आप इसी तरह से कमा सकते हैं क्योंकि अब आपको खुद में चेंजिंग्स लानी है। लेकिन ये आपको याद रहे कि जो भी रिटेल इन्वेस्टर होता है वो मार्केट में उसको तब इंफॉर्मेशन मिलती है जब मार्केट में रैली आ जाती है, सबने इस पे एक्ट भी कर दिया और जो बड़े ब्रोकर्स हैं वो यहाँ पे सेलिंग भी कर रहे हैं। लेकिन अब आपको चेंजिंग करनी है, अब आपको खुद इन चीज़ों पे भी वर्किंग करनी है क्योंकि देखिए जब आप पैसा आप लगाते हैं तो आप उस बिजनेस को समझें, जिस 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 इंडस्ट्री के भी आप शेयर्स ले रहे हैं तो आप उनकी जो भी जो भी इसमें चेंजिंग्स आ रही हैं उसका चीज़, फॉर एग्जांपल कोई भी कम्युनिटी की प्राइस है वो चेंज होती है तो इस इंडस्ट्री पे क्या इम्पैक्ट आएगा, तो इन चीज़ों पे वर्किंग करना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब आपको चेंजिंग आती है तभी आपको अपनी अर्निंग में भी चेंजिंग नज़र आएगी। तो अब तो मीन्स आपको इन चीज़ों पे होमवर्क करना है। तो अब मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है और अगर आप इन चीज़ों को समझ जाते हैं ना तो समझे बस आपके अंदर कॉन्फिडेंट आ जाएगा और आप यहाँ पे ईजिली बाइंग कर सकते हैं या कब आपको सेलिंग करनी है कब आपको बाइंग करनी है ये आप समझ जाएंगे। तो so you will be ready to pull the trigger when you understand these things. So अभी जो मैं जो मेरी वर्किंग की गई है तो मैं आपको बताऊंगी कि मेरे दिमाग, मेरे थॉट्स, मेरे माइंड में अभी क्या थॉट्स हैं और इस पर आगे चल के इस पर एक्शन करना है कि नहीं करना है। अगर आप ये चीज़ें समझते हैं, सबसे पहले अगर ऑयल प्राइसेस की जो Oil Prices है अगर मार्केट में वो कम हो जाती हैं तो यहाँ पे मार्केट जो है वो एक्सट्रीमली बुलिश वर्क करेगी। उसके अलावा फॉर एग्जांपल अभी जो रेट है वो 80 टू 85 है, लेकिन अगर इसका रेट ऑयल प्राइस का रेट जो है वो 70 डॉलर पर बैरल हो जाता हो जाएगा तो समझे कि मार्केट बुलिश में होगी। अभी मैं बात करने वाली हूँ सीमेंट स्टॉक के बारे में कि जैसे कि अभी जो कोल की प्राइसेस है वो 120 पर टन है, सॉरी 120 नहीं 175 डॉलर पर टन है। लेकिन अगर इसकी प्राइस कम हो जाती है, यूएस डॉलर 120 पर टन हो जाती है तो ये फेवरेबल कंडीशन है ये स्टॉक्स बाय करने की। क्योंकि रिसेंटली मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई थी जिसमें मैंने डीजी खान सीमेंट का बताया था कि जब कोल की प्राइसेस इंक्रीज हो गई थी तो इसका रेट हो गया था 50 परसेंट कम हो गया था। तो लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, उनकी यहाँ पे बाइंग स्टार्ट हो गई थी कि आगे चल के इसका रेट बढ़ेगा और हम यहाँ से अर्निंग करेंगे। लेकिन लोगों को जो इनकी मेन चीज़ थी वो तो पता ही नहीं था। रीज़न ये था कि कोल की प्राइसेस बढ़ने की वजह से उनका रेट कम हो गया था। उसके अलावा कार स्टॉक्स के बारे में बताऊंगी कि अगर दो मंथ्स तक जो रुपी हमारा डेप्रिशिएट नहीं होता पाकिस्तान रुपी और हमारा जो इंटरेस्ट रेट है वो भी वन परसेंट से नहीं इंक्रीज हो रहा, तो उस वक्त कार के जो स्टॉक्स हैं वो फेवरेबल हैं। उसके अलावा exporters if the global container index इनका जो प्राइस है वो कम हो जाता है, सिक्स थाउजेंड यूएस डॉलर हो जाता है, क्योंकि करंटली जो इसकी प्राइस है वो है nine thousand six hundred eighty US dollar to high US dollar eleven thousand hundred. और इसके अलावा ग्लास एंड पेपर मेकर्स के बारे में बताऊंगी कि if LNG जो प्राइसेस है कम हो जाती है, टेन यूएस डॉलर हो जाती है, क्योंकि करंटली इसकी ट्वेल्व पॉइंट सिक्स है, तो अगर ये कम हो जाती है तो उस वक्त ये भी फेवरेबल है। तो अभी आपको ये समझना ज़रूरी है कि अगर ऑयल की प्राइसेस बढ़ जाती है तो क्या होगा, कम हो जाती है तो क्या होगा, अगर जो एक्सपोर्ट जो ग्लोबल कंटेनर इंडेक्स है उसकी प्राइसेस अगर बढ़ जाती है तो क्या होगा, और अगर LNG की प्राइसेस कम हो जाती है तो क्या होगा, स्टील ऑयल और जो कॉल की प्राइसेस अगर ये बढ़ जाती हैं तो क्या होगा। उसके अलावा अभी मैं आपको ये बताऊंगी कि अगर जो हमारा जैसे कि अभी आपको पता है कि हमारा जो इन्फ्लेशन है वो पाकिस्तान में 12.5 परसेंट है, लेकिन अगर ये कम हो जाता है, 10 परसेंट हो जाता है, तो उस वक्त डिविडेंड यील्डिंग कंपनीज के जो शेयर्स है वो बाय करना बेहतर है। क्योंकि इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि अगर आप डिविडेंड यील्ड स्टॉक बाय कर रहे हैं तो उसको उसके जो क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए, क्या कंडीशंस होती है, उसके अलावा ग्रोथ स्टॉक्स पे भी मैंने बनाई थी। तो ये वो वीडियो है ग्रोथ स्टॉक्स के बारे में जो मैंने बनाई थी। मैंने उसमें ये बताया था कि pakistan stock market में ऐसी कंपनी जहां से इन्वेस्टर्स को हाई कैपिटल गेन होगा। तो ये वीडियो आपको देखने के लिए देखने की बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा एक डिविडेंड यील्ड वाली भी वीडियो मैंने बनाई थी, वो भी आप देखिएगा। तो अभी जो मोस्टली जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं तो उनकी गलती क्या होती है कि उनकी ज़्यादा इन चीज़ों पे वर्किंग नहीं होता, तो वो ज़्यादा ईजिली मार्केट में जो ब्रोकर होते हैं या उसके अलावा कोई और उनके फ्रेंड्स होते हैं वो उनको ईजिली उनको जो क्या होता है बेवकूफ़ बना देते हैं और उनका क्या होता है लॉस होता है। और अगर ये अगर इस चीज़ पे वर्किंग नहीं करते, इन चीज़ों को नहीं समझते हैं, तो वो जब मार्केट तेज़ी में होती है तब बाइंग करते हैं और जब मार्केट में मंदी आ जाती है फिर इनका नीचे रेट गिर जाता है, फिर ये मार्केट को बुरा भला कहते हैं। उसके अलावा सबसे पहले तो आपको ये चीज़ अवॉइड करनी होगी कि कोई भी आपको बेवकूफ़ ना बनाए, उसके लिए आपको सही से एनालिसिस करनी पड़ेगी इन चीज़ों पे। उसके अलावा फिर ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप में मीन्स कोई चेंजिंग अगर आ जाती है ना तो एक कॉन्फिडेंट आ जाता है कि भाई आपके इस चीज़ पे इंफॉर्मेशन है, फिर उस पर काम करें, उस पर प्लान करें, उसके बाद आप इस पर एक्शन लें।
उसके अलावा लास्ट पीस ऑफ एडवाइस मैं आपको दूंगी कि सबसे पहले तो आपको कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस आपको कब आएगा? जब आप इन चीज़ों पे आपकी वर्किंग होगी, सही से अंडरस्टैंडिंग होगी, तभी आप इस पर एक्शन ले सकते हैं। उसके अलावा कोई भी चीज़ अगर आप करते हैं तो उस पर हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती है कि ये सही होगी, क्योंकि एक मार्केट होती है कि आ, सबसे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि जो इक्विटी इन्वेस्टिंग होती है वो ऑलवेज रिस्की होती है। तो आपको रिस्क से आ, जो रिस्क होता है वो आपको रिस्क टेकर यहाँ पे बनना पड़ेगा और हमेशा रेडी रहना पड़ेगा और इवन आपको केयरफुल भी रहना पड़ेगा। और स्टार्टिंग में अगर आप न्यू इन्वेस्टर हैं, अगर आप फिफ्टी थाउजेंड इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इस चीज़ से आप एहतियात करें कि आप सिर्फ एक ही स्टॉक में इन्वेस्ट ना करें, बल्कि डिफरेंट सेक्टर की डिफरेंट कंपनीज में आप वो उनके शेयर्स खरीदें, फिर उसमें इन्वेस्ट करें, क्योंकि ऐसे क्या होता है कि आपका जो लॉस है वो कम होता है इन चीज़ों की वजह से। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मीनियंस की तरफ से thank you so much for watching this video. और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर लें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा ताकि ऐसी वीडियोस इन फ्यूचर मिस ना हो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।